Community and community pharmacy and management का आज एक टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है prescription. जब कोई व्यक्ति बीमार पड़ता है तो वो क्लिनिक विजिट करता है, हॉस्पिटल विजिट करता है, डॉक्टर से चेकअप करवाता है। तो डॉक्टर उसको उसके ट्रीटमेंट के लिए कुछ टेस्ट प्रिस्क्राइब करता है, कुछ मेडिकेशन देता है, कुछ इंस्ट्रक्शंस देता है। तो वो इंस्ट्रक्शंस जिस पीस ऑफ पेपर पे लिखे होते हैं उसको हम prescription कहते हैं, या हम उसको डॉक्टर का पर्चा कहते हैं, या हम उसको पर्ची कहते हैं। जैसे आप कभी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गए होंगे, वहाँ आपने पर्ची कटवाई होगी, पाँच दस रुपए आप देते हो, आपका नाम बताते हो, एड्रेस बताते हो, पापा का नाम बताते हो, कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस, अपनी डिटेल बताते हो, और आपको वो एक पर्ची बना के दे देता है। फिर उस पर्ची को आप नेक्स्ट काउंटर पे लेके जाओगे तो वहाँ पर आपका बीपी मेजर किया जाएगा, आपका वेट मेजर किया जाएगा, और उसके बाद फिर आपका शुगर भी मेजर किया जा सकता है, ब्लड शुगर लेवल। जो एल्डरली पेशेंट्स होते हैं उनका शुगर लेवल भी उस पर मेंशन किया जाता है, ब्लड प्रेशर मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद डॉक्टर विजिट होती है। फिर डॉक्टर उस पर्ची पे prescription लिखता है, मतलब दवाइयाँ लिखता है। पेशेंट की जाँच करने के बाद स्टेथोस्कोप से उसका हार्ट बीट सुन सकता है या लंग्स का साउंड सुन सकता है। जिस हिसाब से उसको प्रॉब्लम है उस हिसाब से डॉक्टर उसका फिजिकल एग्जामिनेशन कर सकता है, या उसको कोई पैथोलॉजिकल टेस्ट प्रिस्क्राइब कर सकता है। ब्लड टेस्ट हुआ, यूरिन टेस्ट हुआ, केएफटी हुआ, लिवर फंक्शन टेस्ट हुआ, या उसको सिटी स्कैन, कोई इमेजिंग डायग्नोसिस की टेक्निक लिख सकता है। तो ये सारी चीजें डॉक्टर जिस पर्ची पे लिखता है वही होता है prescription. ठीक है। Prescription is a written order by physician. जो एमबीबीएस करता है वो एमसीआई में अपना रजिस्ट्रेशन कराता है और उसको हम रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर कहते हैं। उसी को prescription राइटिंग की अथॉरिटी होती है, लीगली वही prescription लिख सकता है। और prescription एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो कि आप कहीं पर भी पुटअप कर सकते हो, कोर्ट में भी prescription पुटअप किया जा सकता है एज अ लीगल डॉक्यूमेंट। यदि आपने डॉक्टर विजिट किया है और उस पर prescription पे डॉक्टर के सिग्नेचर है तो आपका prescription वैलिड माना जाएगा। तो prescription की वैलिडिटी कैसे प्रूफ होती है? डॉक्टर के सिग्नेचर से। कुछ कंट्रीज ऐसी है जहाँ के सिस्टम में prescription पे डॉक्टर के साथ साथ पेशेंट के भी सिग्नेचर होते हैं। तो डॉक्टर के सिग्नेचर prescription पे जरूरी है। कि किसी ने कहा कि मैं बीमार था पंद्रह दिनों से, इसलिए मैं स्कूल नहीं आ पाया, ऑफिस नहीं आ पाया, तो उसको कहते हैं कि आप मेडिकल लगाइए। तो वो मेडिकल कैसे वैलिड माना जाता है? जब डॉक्टर लिख के देता है कि आप बेड रेस्ट पे थे, आपको कोई ऐसा प्रॉब्लम था कि आप पंद्रह दिन बेड रेस्ट पे थे, आप बीमारी से ग्रसित थे, ये डॉक्टर लिख के देता है तब माना जाता है। ठीक है, तो मेडिकल सर्टिफिकेट भी डॉक्टर बना के देता है। तो वैसे ही ये जो पर्ची हो पर्ची होती है, prescription होता है, ये डॉक्टर लिखता है। और इस prescription पे क्या क्या होता है? इस पे पेशेंट का नाम होता है, जिस क्लिनिक को पेशेंट विजिट कर रहा है वहाँ का कॉन्टैक्ट नंबर होगा, वहाँ का एड्रेस होगा, जो डॉक्टर चेकअप कर रहा है उसका नाम होगा, ठीक है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर भी हो सकता है, या क्लिनिक या हॉस्पिटल का कॉन्टैक्ट नंबर होता हो सकता है, वहाँ के रिसेप्शन पे जो भी बैठता है उसका नंबर हो सकता है, जो डॉक्टर से आपकी बात करा सकता है, या आपको कोई क्वेरी हो, ठीक है, आपका कोई इशू हो तो उसको सॉर्ट आउट किया जा सके। और उस पे पर्ची का नंबर होता है, क्योंकि डेली पर डे बहुत से पेशेंट्स आते हैं, तो उस पे पर्ची पे नंबर रहता है, तो आपकी पर्ची का कौन सा नंबर है। कंप्यूटराइज्ड पर्ची होती है तो उससे आपका डेटा भी निकल जाता है कि कौन से दिन आप आए थे और आपको क्या ट्रीटमेंट दिया गया, यदि डिजिटलाइज फंक्शनिंग है हॉस्पिटल में तो। और prescription पे पेशेंट की इंफॉर्मेशन के साथ साथ उसकी एज, ठीक है, और पेशेंट का एड्रेस भी होता है, और जिस डेट पे पेशेंट डॉक्टर को विजिट कर रहा है वो डेट डली होती है। अब हम थोड़ा नीचे आते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वो होता है सुपरक्रिप्शन। सुपरस्क्रिप्शन मतलब होता है एक साइन, आरएक्स का। ये साइन ये बताता है कि इसके नीचे डॉक्टर मेडिकेशन लिखेगा, और ये गॉड ऑफ जुपिटर का साइन होता है। हम गॉड से प्रे करते हैं कि ये पेशेंट को इन दवाइयों से ठीक कर दो, ठीक है। या इसका मतलब होता है रेसिपी, या इसका मतलब होता है you take, या इसका मतलब होता है मेडिकेशन, मेडिकामेंट्स जो बीमारी का इलाज कर सकते हैं, तो वो इसके नीचे लिखे जाते हैं। तो ये prescription में यहाँ पर आरएक्स के नीचे जो कुछ लिखा होता है वो दवाइयाँ होती है, ठीक है। एक से ज्यादा भी हो सकती है और एक भी दवाई हो सकती है। अब यहाँ पर दवाइयों का नाम हो सकता है, ब्रांड नेम भी हो सकता है, जेनरिक नेम भी हो सकता है, दवाइयों का केमिकल नेम भी हो सकता है। फिर उसके बाद आगे लिखा होता है दवाइयों की स्ट्रेंथ। जैसे डॉक्टर ने पीसीएम लिखा तो उसका डोज क्या होगा ये भी मेंशन करेगा। फिर आगे कुछ लैटिन शॉर्ट टर्म्स भी यूज करता है, जैसे एसओएस है, अ, आपका एचएस है। ये शॉर्ट टर्म फार्मासिस्ट एक्सप्लेन करता है पेशेंट को, बताता है कि दवाई उसको कब खानी है। तो डॉक्टर फार्मासिस्ट के लिए इंस्ट्रक्शन लिखेगा और पेशेंट के भी लिए इंस्ट्रक्शन लिखता है। जैसे पेशेंट को कोई एडवाइस देनी हो, डॉक्टर ने यदि सिस्ट्राजीन प्रिस्क्राइब किया है तो डॉक्टर उसको कहेगा कि भाई बेड टाइम पे लेना है, दूसरा कहेगा कि आपको ड्राइविंग नहीं करनी है। तो एक मिनट।